Hello friends, tasty cooking with Panna में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम ड्राई bharva baingan बनाएंगे। बहुत ही कम टाइम में बनेंगे ये और स्वाद तो इसका ऐसा आएगा कि घर में अगर कोई है जो बैंगन नहीं खाता है उसे भी आप इस तरीके से एक बार बैंगन बना के खिलाएंगे तो वो भी आपको हफ्ते में दो बार तो ये बनवाएगा ही। अगर बच्चे हैं जो नहीं खाते हैं बैंगन तो वो भी बहुत ही अच्छे से और प्यार से ये बैंगन खाना पसंद करेंगे। और हाँ, घर वाले तो घर वाले, अगर आप मेहमान को एक बार इस तरीके से baingan ki sabji बना के खिला देंगे तो मेहमान भी आपको पूछते रह जाएंगे कि आखिर आपने ये बनाए कैसे हैं। तो चलिए फिर हम baingan ki sabji बनाना शुरू करते हैं। तो बहुत ही चटपटी सी और बहुत ही अच्छी ये सब्जी बन के रेडी होती है फ्रेंड्स। तो इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो bharva baingan बनाने के लिए सबसे पहले तो हमें डेढ़ कप बेसन लेना है और जब भी हम बेसन ले, बेसन को थोड़ा ऐसे छान के ले लें। तो मैंने सीधा कढ़ाई में ही बेसन को छान के ले लिया है। अब हमें मीडियम आंच को रखते हुए बेसन को भून लेना है और बेसन को हमें तब तक भूनना है जब तक इसमें से अच्छी खासी बेसन की भूनने की खुशबू ना आने लगे तब तक। अगर आप टाइम में देखेंगे तो चार से पाँच मिनट तक आपको ऐसे ही बेसन को भून लेना है। और ध्यान रखना है फ्रेंड्स कि बेसन को आपको एकदम हल्के हल्के गैस को रखते हुए ही भूनना है। तो लीजिए फिर बेसन को भून के तैयार हो गया है। बेसन में से अच्छी खासी बेसन को भूनने की खुशबू आने लगी है, मतलब कि बेसन हमारा अच्छे से भून के रेडी हो गया है। तो हम उसको दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। उसी बर्तन में रखेंगे तो ये जलने लगेगा। अब हम इसमें मसाले करेंगे तो आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच ही हम इसमें गरम मसाला डालेंगे और एक चम्मच इसमें धनिया जीरा पाउडर डाल देंगे और नमक हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। तो करीब मैंने अभी आधा चम्मच डाला है, आप बाद में चख के इसमें नमक एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद हम एक चौथाई चम्मच अजवाइन लेंगे और अजवाइन को इस तरीके से हाथों से क्रश करके डाल देंगे। उसके बाद दो चम्मच ही हम इसमें अदरक लहसुन और हरी मिर्च की पेस्ट डालेंगे। एक चम्मच ही हम इसमें चीनी डालेंगे और एक नींबू का रस हम इसमें निचोड़ के डाल देंगे। तो इस तरीके से नींबू और चीनी डालेंगे तो चटपटा सा बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। देखिए अच्छे से हमने एक नींबू का रस इसमें डाल दिया है। अब हम एक चम्मच भर के इसमें तेल डालेंगे। सारी चीज़ों को हम पहले मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। मिक्स करने के बाद हाथों से भी अच्छे से बेसन को हमें मसलते हुए मिक्स कर लेना है सभी मसालों को। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे। तो पानी आपको एक साथ नहीं डालना है और आपको इसका बैटर नहीं बनाना है, आपको इसका सख्त सा डो लगा के रेडी करना है इस तरीके से। तो आप चम्मच से ही पानी डालें और इसको ज़्यादा गीला गीला बेसन मत बनाइएगा, इस तरीके से थोड़ा ड्राई ड्राई हो उसी तरीके से हम इसको गूँथ लेना है।
देखिए, जैसे आटा गूँथते हैं बस वैसे ही हमें सख्त गूँथना है। तो इस तरीके से हम पानी डाल के बेसन को मिक्स करेंगे तो इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर रहेगा। इस वजह से हमारे जो बैंगन है वो अच्छे से पक के रेडी होंगे और बेसन है वो भी अंदर तक अच्छे से पक के रेडी हो जाएगा। तो देखिए, इस तरीके से हमें बेसन को बना लेना है। उसके बाद हम आधा किलो बैंगन लेंगे। तो बैंगन मैंने ये वाले लिए हैं जो वाइट वाले आते हैं, थोड़े से ग्रीन कलर के, वो वाले। तो आपके पास जो भी बैंगन हो वो आप ले सकते हैं, लेकिन इस बैंगन को लेंगे तो सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनेगी। ये बैंगन एकदम सॉफ्ट आते हैं और अंदर इसके बीजे बिल्कुल भी नहीं आते हैं, तो बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बन के रेडी होती है। तो अगर आपको मिल जाए तो इस तरीके से ही बैंगन को आप पसंद करेंगे। इसके लिए बैंगन को हमें इस तरीके से काटना है। देखिए, इसको डंठल से अलग बिल्कुल भी नहीं करना है, इस तरीके से काट के रेडी कर लेना है। ये देखिए, तो बैंगन को आपको पहले साफ़ करके लेना है फ्रेंड्स। मैंने भी धो के बहुत ही अच्छे से इसको पोंछ के ले लिया है, क्योंकि हम बाद में इसको धोएंगे नहीं। तो पहले हम बैंगन को इस तरीके से साफ़ करके लेंगे। ये देखिए, थोड़ा थोड़ा इसका पोषण है वो हम हटा लेंगे। थोड़े से डंठल को भी हम तोड़ देंगे, लेकिन इसको डंठल से हमें अलग बिल्कुल भी नहीं करना है। तो पहले हम सारे बैंगन को इसी तरीके से तैयार कर लेंगे, उसके बाद ही हमें बैंगन को काटना है। तो मैंने आपको पहले एक बैंगन को काट के दिखाया है, तो मैं बाद में भी आपको दिखा सकती हूँ कि इस बैंगन को आप पहले से काटेंगे तो ये थोड़े से काले पड़ जाएंगे, तो आपको पहले से ही बैंगन को नहीं काटना है। ये देखिए, जो मैंने पहले बैंगन को काटा था वो थोड़ा सा काला पड़ गया है। ये देखिए, तो आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है कि पहले से बैंगन को काट के तैयार नहीं करना है, क्योंकि हमें इसको पानी में बिल्कुल भी नहीं रखना है। काटने के बाद अगर आप पानी में रखेंगे तो फिर हम जब मसाला इसमें भरेंगे तो मसाला अच्छे से ही इसमें लग नहीं पाएगा। थोड़ा थोड़ा करके हमने जो बेसन का मसाला बनाया है उसको इस तरीके से लगाना है इसमें। ये देखिए, और थोड़ा सा इसको हाथों से ऐसे प्रेस कर दे और मसाले को सेट कर दे बैंगन में। ये पहला बैंगन हमने बना के रेडी कर लिया है। अब आप जब भी इसको भरे उस टाइम पे आपको बैंगन को काटना है। ये देखिए, तो बहुत ही अच्छा है, एकदम फ्रेश बैंगन निकलेगा अंदर से और ये ज़रा सा भी काला नहीं हुआ है। अगर आपको बैंगन है वो थोड़ा सा बड़ा है तो आप इस तरीके से भी इसको काट सकते हैं। ये देखिए, इसके मैंने छः हिस्से किए हैं। छोटा बैंगन है तो आप चार हिस्सों में काटें। अच्छे से हम मसाले को भरेंगे। तो पहले नीचे से दबाते हुए बेसन को भरना है और ऊपर तक लाना है और लास्ट में हम इसको ऐसे दबा देंगे। देखिए, ये बिल्कुल भी खुलेगा नहीं और अच्छे से पक भी पाएगा। तो बस ऐसे ही हमें सारे बैंगन को भर के रेडी कर लेना है। तो फ्रेंड्स, इस सब्जी को आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, ये बहुत ही अच्छी बनती है। ऐसे ही हमने सारे बैंगन को भर के रेडी कर लेना है। तो बस ऐसे ही मैंने सारे बैंगन को भर के रेडी कर लिया है, ये देख सकते हैं आप। अब हम चलते हैं बैंगन को पकाने की प्रोसेस पे। इस तरीके से चौड़ा वाला बर्तन ले लेंगे, उसमें दो तीन चम्मच तेल डाल देंगे। तो अगर आपके पास इस तरीके से चौड़ा बर्तन है तो आप ज़रूर लें, नहीं है तो कढ़ाई भी चल सकती है इसमें। इस तरीके से हम बैंगन को लगाएंगे इसमें।
एक एक करके अच्छे से बैंगन को सेट करेंगे। तो अभी आपको बैंगन में तड़का वड़का कुछ भी नहीं लगाना है फ्रेंड्स, पहले इस तरीके से आपको बैंगन को पका लेना है। तो सारे बैंगन को ऐसे सेट करने के बाद इसको ढक देंगे और दो तीन मिनट के लिए एक साइड से हम पकने के लिए छोड़ेंगे। जैसे ही दो तीन मिनट हो जाएंगे, बैंगन अच्छे से एक तरफ से पक जाएंगे तो इसको खोल के हम पलट लेंगे। इस तरीके से डंठल के हिस्से को पकड़ते हुए हम बैंगन को पलटेंगे। तो सारे बैंगन को हमें इस तरीके से पलट देना है और फिर से इसको ढक के पकने के लिए छोड़ना है।
तो बस इसी प्रोसेस को आपको फॉलो करते हुए बैंगन को अच्छे से पका लेना है। इसको खोलना है, फिर पलटना है और ऐसे करते हुए अच्छे से बैंगन पकना जाए तब तक ये प्रोसेस कर लें और बैंगन को अच्छे से पका लें। और बैंगन को आपको हल्के गैस पे ही पकाना है फ्रेंड्स, मतलब कि मीडियम गैस को रखते हुए ही पकाना है। और इस तरीके से हम अच्छे से अलट पलट करते हुए बैंगन को पका लेंगे। तो करीब बैंगन को पकने के लिए सात से आठ मिनट या फिर दस मिनट भी लग सकते हैं। तो देखिए अच्छे से हमारे जो बैंगन है वो पक के रेडी हो गए हैं, ये देख सकते हैं आप। तो बस इसी तरीके से हमें बैंगन को पका लेना है। तो फ्रेंड्स अब आप चाहें तो इस तरीके से भी बैंगन को खा सकते हैं बिना तड़का लगाए ही, लेकिन अगर आप इसमें अच्छा खासा और भी टेस्ट लाना चाहते हैं तो बैंगन को आप तड़का लगा लें इस तरीके से। दूसरी कढ़ाई लेंगे, उसके अंदर दो तीन चम्मच तेल डाल देंगे, आधा चम्मच ही राई डालेंगे, आधा चम्मच ही ज़ीरा डालेंगे, दो चुटकी हल्दी पाउडर, दो तीन चुटकी हम गरम मसाला, धनिया ज़ीरा पाउडर और थोड़ा सा ही लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। तो इस तरीके से थोड़ा तड़का लगा के करेंगे तो सब्जी है वो बहुत ही टेस्टी बनेगी और इसके ऊपर भी थोड़े थोड़े मसाले लगेंगे तो आपको ये बहुत ही पसंद आएगा। थोड़ा हरा धनिया डाल के थोड़ा सा नमक भी डाल दें और अच्छे से मिक्स कर लें और तड़का लगा लें। फिर जो हमने बैंगन को पका के रखा है वो बैंगन डाल के हम इसको टॉस कर लेंगे। तो बैंगन जो है वो हमारे पहले से ही पके हुए हैं तो इनको पकाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको इस तरीके से तड़का लगा लेना है। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारे भरवा सूखे बैंगन बन के रेडी है। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको आज की मेरी ये रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। और अगर आप इस तरीके से एक बार बैंगन को बनाएंगे तो मेरी गारंटी है कि आप बैंगन को इसी तरीके से बना के खाना पसंद करेंगे। तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो फ्रेंड्स आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ रेसिपी को शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और तो मिलते हैं फिर ऐसी ही एक आसान सी और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.